Hello friends, welcome back to the channel. तो आज इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं किस तरह हम फ्रूटी कंप्रेसर की मदद से अपने वोकल्स और बाकी चीज़ों को कंप्रेस कर सकते हैं। किस तरह सारे हैक्स बताऊंगा, जिस तरह जिसमें फ्रीक्वेंसी आपको दिखती नहीं है उसका यूज़ करके किस तरह आप हैक्स का यूज़ करके परफेक्ट Compression आप पा सकते हो हर जगह। बस वीडियो को पूरी ज़रूर देखना, मस्त होने वाली है, नॉलेज सीख के जाओगे, नेक्स्ट टाइम से Compression में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो बातें कम काम ज़्यादा, चलिए फिर शुरू करते हैं। तो मेरे पास एक वोकल है और मैंने इसको मिक्सर चैनल वन पे राउट किया है। तो यहाँ पे लिया है मैंने फ्रूटी कंप्रेसर। तो काफ़ी लोगों ने मेरे को कमेंट किया था कि फ्रूटी कंप्रेसर पे वीडियो बनाओ, वीडियो बनाओ, किस तरह से यूज़ करते हैं जिसमें अपने को फ्रीक्वेंसी नहीं दिखती, दिखती है जैसे लिमिटर में दिखती है वहाँ हम कर सकते हैं, जहाँ हमारे को इस तरह का Compression मिलता है जहाँ पर अपने को पता नहीं है किस तरह से करना है। तो आज ये वीडियो उस पर होने वाली है, तो गौर से देखना और नेक्स्ट टाइम से आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। तो उसके लिए क्या करना होगा हमारे को, Compression मैंने काफ़ी वीडियो बना रखी है, मतलब डिटेल में बना रखी है, वो भी आप जाके प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हो, वहाँ से आपको हेल्प मिल जाएगी। पर ये थोड़ी सी अलग होने वाली है, थोड़ा सा अलग मैं जो मेरा एक्सपीरियंस है और थोड़ा सा टेक्निक का यूज़ करेंगे हम यहाँ पर। उसके बाद हम इस कंप्रेसर को अप्लाई करेंगे, किस तरह से करना है, सिंपल सी बात होती है, ठीक है। तो पहले वोकल को सुनते हैं।
सा सा नि सा रे ग सा सा नि सा रे नि सा सा नि सा रे नि सा प म ग रे
तो इस तरह से आपने पहले एनालाइज करना है वोकल्स को कि किस तरह की रेंज है। जो मैं बोलता हूँ यहाँ पर मीटर पे देखना, जो पीक्स है इसकी डायनेमिक्स है, कहाँ तक लाउड, कितना लाउड कहाँ तक है, कितना क्वाइटर पार्ट कहाँ तक है, यहाँ को हमको देखना है मीटर पे, ठीक है। सबसे ज़्यादा पहले ये मीटर देखना हमने कि सबसे पूरा वोकल सुनना है तो सबसे ऊपर वाला कहाँ तक जा रहा है और सबसे क्वाइट वाला कहाँ तक है, ये सुनना हमने। तो यहाँ पे ध्यान से देखना है हमको।
सा सा नि सा रे ग सा सा नि सा रे नि सा सा नि सा रे नि सा प म ग रे नि
तो लास्ट वाला जो जा रहा है जीरो पे जा रहा है, और जैसा आपको यहाँ पर दिख रहा है लास्ट वाला जा रहा है जीरो के आसपास, ठीक है। और जो सबसे क्वाइट जा रहा है, सबसे नीचे जो लो वाला है वर्ड है, वो जा रहा है नौ के आसपास या बारह से थोड़ा नीचे।
सा सा नि सा रे ग सा सा नि सा रे नि सा सा नि सा रे नि सा प म ग रे नि सा।
तो जैसे कि आपको दिख रहा है यहाँ पर जो क्वाइटर है सबसे नीचे सुनाई दे रहा है वो है नौ के आसपास, ठीक है, और सबसे ऊपर है जीरो के आसपास। तो हमको क्या करना होता है, जो थ्रेशोल्ड सेट करना होता है, तो नौ के आसपास है तो हम इसको नौ के आसपास सेट करेंगे, जो हमारा क्वाइटर सुनाई दे रहा है। आपके पास कहीं भी जो सबसे नीचे वाला वर्ड है वहाँ तक आपको इसको रेंज रखनी है, ठीक है। तो यहाँ से हम जो हमारा सबसे क्वाइट है वो है नौ तक, हम इसकी रेंज नौ या दस के आसपास इसको रख सकते हैं, ठीक है, ज़्यादा जिस हिसाब से आपने रखना है। अगर नौ तक ही आपने कंप्रेस करना है, ठीक है। तो जीरो से जीरो था सबसे ऊपर और सबसे नीचे कितना था नौ, तो कितने का डिफरेंस है इसमें नौ डीबी का, ठीक है, नौ आठ डी का बीच में गैप है। तो इस तरह से आप Compression इसका छः डी या तीन चार डी या पाँच डी तक कर सकते हो। तो इस तरह से सेट करना, आपने दस तक सेट कर दिया हमने। अब क्या करना, अब है रेशो का जो रेशो है उसको सेट करना है, उसको धीरे धीरे ऊपर ले जाना है, ठीक है। और चलो ये थ्रेशोल्ड कर दिया, तो नेक्स्ट चीज़ आती है अटैक और रिलीज के बारे में बताते हैं। सबसे पहले अटैक, अटैक का मतलब ये होता है कि जितना आप स्लो अटैक रखोगे तो ये क्या करेगा, जो स्टार्टिंग का वर्ड है, जो स्टार्टिंग का होता है, उतने मिली सेकेंड के बाद ये स्टार्ट से कंप्रेस करना शुरू करेगा। अगर इसको जीरो रखेंगे, जीरो मिली सेकेंड मतलब एकदम ये Compressor यूज होना चालू हो जाएगा। अगर इसको दस सेकंड पे रखेंगे, मिली सेकंड पे सॉरी, तो दस मिली सेकंड बाद ये कंप्रेस होना शुरू करेगा। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपको चाहते हो जैसे कि यहाँ पर जो डायनेमिक रेंज है, यहाँ देखो जरा, यहाँ कितनी नीचे है और यहाँ कितनी ऊपर है, इस तरह से। अगर आपने इस तरह आपने कट करनी है इस वाले डायनेमिक रेंज के साथ, ये वाली डायनेमिक रेंज मैच करनी है, तो आप क्या कर सकते हो, तो जो फास्ट अटैक इसका रख सकते हो बिल्कुल जीरो मिली सेकेंड पे। तब आपने क्या करना है, तब आपके पास क्या होगा, जो आपने जीरो से वैल्यू यहाँ पर सेट की थी थ्रेशोल्ड की, जो एक सबसे हाईएस्ट ये वाला जा रहा था, जो वो जा रहा था जीरो पे, ये सबसे नीचे वाला कहाँ जा रहा था, नौ के आसपास, जो क्वाइटर पार्ट है इधर नीचे वाला, ठीक है। तो इस तरह से इसको सेट करना, क्योंकि हमने इसको काटना है तो क्या करेंगे हम, इसके साथ मिलाना है, तो क्या करते हैं, फास्ट अटैक रखते हैं, ठीक है। अगर इसको नहीं काटना हमारे को, सेम अपने को Compression करना है सिर्फ, तो क्या करेंगे आप इसको लेट रख सकते हो। बाकी जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना आपको समझ आएगा, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। तो हम इसको जीरो रखेंगे क्योंकि हमने ये मैच करना है, ये वाला इसके साथ मैच करना है, क्योंकि हमने इसको काटना है, ठीक है, कंप्रेस करना है इसके साथ मैच करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ से धीरे धीरे अब हम रेशो को ऊपर ले जाएंगे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, जो नौ तक सबसे क्वाइटर था उससे थोड़ा सा ऊपर ऊपर तक इसको रखेंगे, रखने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ सिग्नल भी देखेंगे, साथ में रेशो, रेशो को ऊपर की ओर खींचेंगे।
सा सा नि सा रे ग सा सा नि सा रे नि सा सा नि सा रे नि सा प म ग रे नि सा सा नि सा रे ग सा सा नि सा रे नि सा सा नि सा रे नि सा प म ग रे नि सा।
तो देखो हमने गेन रिडक्शन कितना किया, नौ के पास सबसे कम था, ऊपर जा रहा था जीरो के पास, ठीक है। जीरो से नौ के बीच की दूरी कितनी हुई आपको पता ही, आठ। तो माइनस सेवन या माइनस एट हमने जो गेन रिडक्शन इसका करा हुआ है। तो इस तरह से आप देखो बिल्कुल सेट कर दिया, जो सबसे नीचे वाला हमारा शब्द था उसके साथ इसको हमने ला लिया है।
सा सा नि सा रे ग सा।
अब यहाँ पर आपको ये देखना है कि ओवर कंप्रेस तो नहीं हो रहा। अगर आप इसको थोड़ा सा कम भी सेट कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि पूरा ही आपने आठ डी बी का गेन रिडक्शन करना है। अगर आप कर सकते हो जितना आपने रखना है। अगर आपके पास ज़्यादा ही क्वाइट पार्ट है तो इस तरह से आप रख सकते हो। फिर इसका जो रेशो है वो उस हिसाब से सेट कर सकते हो। तो आपको लगता है कि जीरो से छः आठ डीबी का गैप था जीरो से नौ के बीच, तो उसके बीच का आपने सिर्फ पाँच डीबी का गेन रिडक्शन करना है, तो आप इसको छः के आसपास रख सकते हो।
सा सा नि सा रे ग सा सा नि सा रे नि सा सा नि सा रे नि सा प म
तो यहाँ पर आप रेशो का यूज़ उसी हिसाब से कर सकते हो जिस हिसाब से आपको चाहिए। बाकी तो सुन सुन के आपको देखना है कहीं जो स्टार्टिंग का शब्द है ओवर कंप्रेस तो नहीं हो रहा। तो इस तरह से आप दो चार जीबी का जितने का भी आपने मैच करना है, तो जो गैप, इससे क्या होगा, जो आपका जो शब्दों के बीच का गैप है जो कई ज़्यादा होते हैं और डायनेमिक रेंज बोलते हैं जिसको कम और ज़्यादा, उसको मतलब ये बिल्कुल परफेक्ट ला लिया। हर शब्द इसको, जो हर शब्द होगा आपका वो परफेक्ट वे में सामने मिक्स में आपको सुनाई देगा।
सा सा नि सा रे ग सा सा नि सा
अब आपको पता लग रहा होगा अगर मैं कंप्रेसर को बंद करूं तो पहले डिफरेंस आपको पता लग रहा होगा, शुरू वाला था वो थोड़ा कम सुनाई दे रहा था, कहीं पे शब्द कम सुनाई दे रहे थे, कहीं पे ज़्यादा सुनाई दे रहे थे, थोड़ा अनबैलेंस था। अगर इसको तो इस तरह से कई लोगों के पास दिक्कत आ जाती है, तो आप मिक्स करने में काफ़ी दिक्कत हो जाती है। तो कई लोग बोलते हैं मेरे को कि अपना जो वोकल है स्टैंड आउट नहीं हो रहा, कई जगह कम सुनाई दे रहा ज़्यादा, इसी वजह से आपका वोकल कम ज़्यादा सुनाई दे रहा है। तो इसी तरह आपने थ्रेशोल्ड सेट करना है जो फ्रूटी कंप्रेसर से आप करोगे, जिसी भी कहीं भी आप करोगे किसी भी कंप्रेसर से, इस तरह से सिग्नल देखना है, जो पीक level है, डायनेमिक रेंज देखनी है सबसे ज़्यादा पूरा वोकल सुन के, उसके बाद इस तरह से करना है जैसे मैंने बताया, ठीक है।
सा सा नि सा रे ग सा सा नि सा रे नि सा।
तो अगर मैं कंप्रेसर को ऑफ करूँ तो देखो कई शब्द आपको बिल्कुल कम सुनाई दे रहे हैं, कई जो लाउड है वो ज़्यादा ही सुनाई दे रहे हैं। इसलिए इसने क्या कर दिया, अगर हमने इस तरह से करे तो देखो जो बैलेंस सबसे कम वाला शब्द था अपने माइनस नौ के आसपास, और हमने भी कंप्रेसर का यूज़ किया तो सारे को माइनस नौ के आसपास रखने की कोशिश की, अब सब इक्वली सुनाई देंगे।
सा सा नि सा रे ग सा सा नि सा रे नि सा सा नि सा रे नि सा प म ग रे नि
अब आपको यहाँ पर सुनाई दे रहा होगा काफ़ी डिफरेंस आपको यहाँ नज़र नहीं आ रहा होगा शब्दों के बीच। इस तरह से आप परफेक्ट वे में कंप्रेसर का यूज़ कर सकते हो। बाद में अगर आपने मान लो इतना गेन रिडक्शन मतलब आपका वॉल्यूम खो दिया है, तो आप यहाँ से इसको वापस मेकअप गेन होता है वो जो, इससे यहाँ पे इसको वापस बूस्ट कर सकते हो। फिर रिलीज़ की बात हमने नहीं की, रिलीज़ आप यहाँ से उस हिसाब से रख सकते हो, इसको जितना आपने थोड़ा सा स्लो रखना है, सॉरी फास्ट रखना है या फिर स्लो रखना है। तो रिलीज़ ये होता है कि जितना ज़्यादा आप रखोगे, मतलब जो सबसे नीचे वाला शब्द है माइनस नौ के आसपास, तो उसके हिसाब से आप जितना ज़्यादा रखोगे तो वो क्या करेगा, नीचे वाले तक शब्द को ये टच करेगा, तो वहाँ तक इसका Compression अप्लाई होगा। तो मैं बोलूँगा जो वोकल्स पे यूज़ होता है वो 200 से 250 के बीच आप रख सकते हो या फिर 100 के आसपास रख सकते हो, जिस हिसाब से आपकी रेंज है, बाकी सुन सुन के आप रख सकते हो, ठीक है। जितना ज़्यादा एक्सपेरिमेंट करोगे उतना ज़्यादा आपको समझ आएगा। फिर जो ये टाइप्स है इसके, हार्ड सॉफ्ट ये वगैरह, इसके टाइप्स आप एक्सपेरिमेंट करके सेट कर सकते हो जिस तरह से। एंड की बात जो मेकअप गेन बताया मैंने, जो आपने वॉल्यूम खो दी है उसको आप यहाँ से मैच करोगे धीरे धीरे जितना आपको चाहिए,
सा सा नि सा रे ग सा सा नि सा रे नि सा सा नि सा रे नि सा प म ग रे नि सा सा नि सा।
जितना भी आपको चाहिए उस हिसाब से यहाँ पर इसको आप मैच कर सकते हो। तो बहुत ही ईजी था, जैसे मैंने बताया आप आगे पीछे करके वीडियो देख सकते हो, क्लियरली आपको समझ आ जाएगा कि किस तरह से मैंने किया। और नेक्स्ट आप कोई भी कंप्रेसर लो उसके ऊपर भी इसी तरह से अप्लाई कर सकते हो। चलो इसको मैं ऑफ कर देता हूँ। फ्रूटी लिमिटर आपको इससे भी एग्जांपल देता हूँ, क्योंकि मैं आजकल प्लगइन पे जो कंप्लीट प्लगइन इफेक्ट है, इसके इफेक्ट्स वाले प्लगइन है उस पर कंप्लीट एक सीरीज़ ला रहा हूँ, सभी प्लगइन्स को एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो वहाँ पर ये इस पर भी मैं वीडियो बना दूंगा फ्रूटी लिमिटर पे किस तरह से कर सकते हो। तो वीडियो लंबी हो जाएंगी, तो मैं आज फ्रूटी कंप्रेसर को एक्सप्लेन कर दिया आपके पास किस तरह से आप इसका यूज़ करके परफेक्ट जो डायनेमिक रेंज है उसको कंट्रोल करके किस तरह से सभी चीज़ों पे इसी तरह से आप इसको अप्लाई कर सकते हो। एक आपके पास किक है, आपके पास इंस्ट्रूमेंटल है, इसी तरह से आप अप्लाई कर सकते हो। ये याद रखना जो अटैक का बहुत बड़ा रोल है इसमें। अटैक आप इस तरह से सेट करना होगा, जैसे किक आपने अटैक किक के ऊपर अटैक अगर सेट करोगे तो माइनस दस मिली सेकेंड या सॉरी स्लो अटैक दस मिली सेकेंड और पंद्रह के आसपास इसको रख सकते हैं। क्योंकि ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि जो हमारी किक है उसका हमने ऊपर से ट्रांजिएंट उसका काटना नहीं होता, उसको सिर्फ कंप्रेस करना होता है, थोड़ा सा टाइट करना होता है ताकि मिक्स में पंची सा साउंड करे। ये आपको समझ होनी चाहिए कि हमने काटना है या फिर उसको सिर्फ पंच देना थोड़ा सा, तो वो डिपेंड करता है। जैसे वोकल्स पे तो आपको पता है फास्ट अटैक आप रख सकते हो, स्लो भी रख सकते हो, जिस हिसाब से आपने रखना है, किस हिसाब से आपने Compression अप्लाई करना है, ये आपको पता होना चाहिए। बाकी जाओ प्रैक्टिस करो, एक्सपेरिमेंट करो, सीखते रहो। मैंने ये बता दिया, इसके ऊपर दो चार बार प्रैक्टिस करोगे तब आपको समझ आ जाएगा। जैसे मैंने इस तरफ आपको बोला कि पीक level जो देखना है आपको इस तरह से यहाँ पे मास्टर पे किस तरह का है सबसे लाउडर वोकल शब्द अपने पास और सबसे क्वाइटर कितना है उसको देखना है, उसकी रेंज सेट करनी है, थ्रेशोल्ड उसी हिसाब से सेट करना है। मान लो मेरे पास यहाँ पर माइनस पंद्रह के आसपास होता है तो क्या करता हूँ मैं इसको सेट करता सबसे क्वाइटर पार्ट, सॉरी सबसे क्वाइटर पंद्रह तक होता तो यहाँ पर मैं इसको पंद्रह सेट करता और उसके बाद इसको रेशो सेट करता ताकि वो पंद्रह और बारह के आसपास वोकल अपना आ, मतलब सारे वर्ड्स क्लियरली सुनाई दे, वहाँ तक इसको रेशो को रखना है। उसके बाद अटैक फास्ट रख सकते हो, क्योंकि अगर अटैक का वो है, अगर आपके पास वही बात आ गई ना, अगर आपके पास डिफरेंस बहुत ज़्यादा है डायनेमिक रेंज में, ये याद रखना, अगर आपके पास डिफरेंस बहुत ही ज़्यादा है ना, जैसे सबसे हाईएस्ट आपका छः पे जा रहा है, सबसे क्वाइस्ट जा रहा है अट्ठारह पे, तो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस है बीच में, तो आप क्या करोगे, कट करोगे, फास्ट अटैक रखोगे ताकि वो आपस में मैच हो जाए। अगर आपके पास थोड़ा ही है, मान लो ये आपने कंप्रेस करा है और उसके बाद थोड़ा सा सेकंड कंप्रेसर का यूज़ करना है, तो उस पर क्या कर सकते हो आप, अटैक को थोड़ा सा स्लो रख सकते हो दस मिली सेकेंड, क्योंकि जैसे मान लो जब आपके पास अटैक स्लो रखना है तो किस तरह से हो सकता है। मान लो मेरा सिग्नल है बारह पे, माइनस बारह पे, ठीक है, माइनस बारह पे हिट हो रहा है और सबसे हाईएस्ट जा रहा है नौ पे। इसमें सिर्फ तीन डीबी का गैप है, सिर्फ तीन डीबी का, ज़्यादा नहीं है, तीन डीबी का गैप है डायनेमिक रेंज के बीच। तो आप क्या कर सकते हो, स्लो अटैक रख सकते हो वहाँ पे, उस जगह पे आप स्लो अटैक रख सकते हो, क्योंकि आपने कट नहीं करना है, सिर्फ आपने उसको जो सारी चीज़ें आपस में अच्छी तरह से मतलब पंच कराना है, उसको ब्लेंड करना है थोड़ा सा, जैसे होता नहीं बस Compression कैसे करता है, आपस में ग्लू करता है चीज़ों को। और वहाँ पर आप अटैक फास्ट रख सकते हो, जैसे मैंने बताया, जहाँ पर डायनेमिक रेंज आपस में बहुत ज़्यादा हो, ये आपने याद रखना, ठीक है। तो I hope आपको समझ आ गया होगा ना, बिल्कुल मैंने क्लियरली आपको समझ के लिए बिल्कुल ही ब्रीफली बताया कि आपको एक बार ही समझ आ जाए, तो इसलिए मैंने क्लियरली जो जो सारे स्टेप्स थे इस तरह से आप क्लियरली Compression आपको समझ आ गया होगा किस तरह Compression वर्क करता है। जो मतलब इस तरह के कंप्रेसर होते हैं काफ़ी आपके पास मिलेंगे स्टॉक, तो स्टॉक पे काफ़ी लोगों ने कमेंट किया था तो मैंने बना दी है, अब दिस नेक्स्ट टाइम आपको दिक्कत नहीं आने वाली। तो हर कंप्रेसर के साथ इस तरह से आप कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है जहां आपको फ्रीक्वेंसी नहीं दिख रही, डायनेमिक रेंज नहीं दिख रही, जैसे हमारे को फ्रूटी लिमिटर में दिखती है। आपके पास इस तरह के एनालॉग कंप्रेसर बहुत हो गए, आप FL Studio यूज़ करते हो या फिर एबल्टन, जो जो भी आप करते हो उसमें कई जो हार्डवेयर एनालॉग वाले कंप्रेसर होते हैं उस तरह का भी आप उसमें इस तरह से कर सकते हो जहाँ पर आपको पता नहीं लगता कि किस तरह काटना है, ठीक है। तो क्लियर हो गया है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, कमेंट कर दो, और किस पे वीडियो चाहिए वो भी बताओ, मैं उस पे भी वीडियो लाऊंगा बीच में गैप में। मैं ये एक्सप्लेन इसलिए कर रहा हूँ ताकि आपको काफ़ी लोगों के कमेंट आते कि थर्ड पार्टी वगैरह वी एस टी वो सो, तो मैं ये यहाँ पर बताना चाहता हूँ आपको कि आप सेम जो स्टॉक प्लगइन आपके पास उसी से भी आप सारी चीज़ें कर सकते हो। तो इसी ये मेरा मोटो है, तो इसीलिए मैं सारे जो इफेक्ट प्लगइन है FL Studio को सबको एक्सप्लेन करने वाला हूँ, ताकि आपको उन सभी प्लगइन के बारे में, सभी नॉब, एक एक नॉब के बारे में पता लग जाए क्लियरली। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून।